Happy birthday to you.
नमस्कार। दिनांक 6 दिसंबर को पैदा हुए लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आप, आपका बच्चा, आपके माँ, आपके पिता, आपकी पत्नी, आपके पति, आपका कोई रिलेटिव, आपका दोस्त यार, अगर 6 दिसंबर को पैदा हुआ है तो उसके लिए हमारी तरफ से बहुत सारी विशेष, बहुत सारी शुभकामनाएं। ईश्वर आपको हमेशा खुश रखे, प्रसन्न रखे, बिल्कुल बिंदास रखे, स्वस्थ रखे। हम आपको बताने जा रहे हैं अब पूरे वर्ष का हाल महज 5 से 6 मिनट में। डेली हम लेकर आते हैं, प्लेलिस्ट तैयार रहती है, वहाँ पर भी आप जाके पूरे साल देख सकते हैं, कभी भी देखें, पूरे साल देखा जाने वाला शो होता है ये। और उपाय भी जो प्रयोग हम बताएंगे उसे भी कभी भी कर सकते हैं, कहीं से कोई रुकावट नहीं आएगी, स्थितियां बहुत पक्ष में रहेंगी आपके। तो चलिए अब हम बताते हैं आपको सबसे पहले आपकी शिक्षा। जो लोग 6 दिसंबर को पैदा हुए हैं उनकी शिक्षा, और हाँ वो इंतज़ार करें जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है 6 दिसंबर को। तो शिक्षा के मामले में 6 दिसंबर को पैदा हुए लोगों को मानसिक कष्टों के कारण नुकसान होगा। सूर्य, चंद्रमा, बुध, बृहस्पति, चार ग्रहों की चौकड़ी आपको परेशान कर सकती है। किन किन सेंस में? मानसिक कष्ट में। अमावस्या योग है, दिन ढलने के बाद एकदम से मन विचलित हो जाता है, अमावस्या योग है। परेशानियों को आप टैकल भी कर सकते हैं अपने दम पर, अपने दम पर। कैसे बचा जाएगा उपाय हम बताएंगे। शिक्षा के मामले में रात में जल्दी सोइएगा, सुबह जल्दी उठिएगा। प्रातःकाल भोर में 4 बजे के बाद जो पढ़ेंगे वो आपको सही याद होगा, क्योंकि शाम होते ही अमावस्या योग बन जाता है, जो कि आज इस वर्ष 6 दिसंबर को बन रहा है। 6 दिसंबर को अमावस्या, दर्श अमावस्या कहते हैं। आज के दिन दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से अमावस्या लग रहा है। तो बहुत सावधानी के साथ अपनी शिक्षा को अंजाम दीजिएगा। आगाह कर दिया है, उपाय कर लीजिएगा, अभी बताएंगे उपाय।
6 दिसंबर को पैदा हुए लोग व्यापार अगर कर रहे हैं तो व्यापार में आपका पैसा फंस सकता है। आपके पैसे पे किसी की गिद्ध निगाहें परेशान कर सकती हैं। आप धन के मामले में कहीं भटक सकते हैं। कोई आपको झांसे में रख करके आपके पैसे पर सेंध लगा सकता है। अगर आप 6 दिसंबर को पैदा हुए हैं और हमारा एक कार्यक्रम देख रहे हैं तो हम बता दें आपको, हर महीने की अमावस्या तिथि में आपको कुछ नुकसान हो सकता है इस बार। 6 दिसंबर को पैदा हुए लोगों के लिए और थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर की स्थिति अच्छी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में दो बार नौकरी आपकी छूटेगी, छुड़वाई जाएगी। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो आपको हर प्रकार से स्वयं को साधना पड़ेगा, हर प्रकार से स्वयं को साधना पड़ेगा। वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। अप्रैल से लेकर के जुलाई में नौकरी पर फिर से आंच आएगी 2019 में। एक तो अभी चल ही रहा है। 6 दिसंबर को पैदा हुए लोग या तो अभी खाली बैठे होंगे या तो बहुत जल्दी खाली बैठ जाएंगे। संकेत अच्छे नहीं है। अमावस्या है, सीधी सी बात है, किसी भी कीमत पे अमावस्या को अच्छा माना ही नहीं जा सकता है, किसी भी कीमत पर, किसी के लिए भी, खासतौर पर लड़कियों के लिए। 6 दिसंबर को पैदा हुए सरकारी महकमे के लोगों पर आंच आ सकती है, आप बदनाम हो सकते हैं, नौकरी आपकी छूट सकती है। कब? फरवरी 18 के बाद। दाम्पत्य जीवन की स्थिति भी गड़बड़ है, यहाँ पे भी पति पत्नी बदनाम हो सकते हैं। अगर 5 वर्ष ही हुए हैं अभी आपकी शादी को तो भी आपको बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। स्थिति कहीं से भी आपके लिए पक्ष में नहीं है। दिनांक 6 दिसंबर को पैदा हुए लोगों को और सावधान रहने की आवश्यकता है दो क्षेत्रों में। किसी और पर जल्दी भरोसा मत करिएगा, चाहे पति हैं आप चाहे पत्नी हैं आप। 6 दिसंबर को अगर पैदा हुए हैं, और अपने रिश्ते में कभी धन को ना आने दीजिएगा, नहीं तो तलाक कोई रोक नहीं सकता। लव लाइफ अच्छी है, लव लाइफ में दिक्कत नहीं आएगी। गुपचुप तरीके से प्रेम संबंध आपके स्थापित रहेंगे, चलते रहेंगे। बीमारियों के मामले में नेत्र दोष, हड्डियों की दिक्कत आपको ज़्यादा परेशान कर सकती है। इसमें आपको सावधान रहने की आवश्यकता है, बचने की आवश्यकता है। क्या उपाय करें हम? उपाय हम आपको बता देते हैं। सफाई कर्मचारी को फल दान करके और दो लोगों को खाना खिला दीजिए, किसी को भी खाना खिला दीजिए, दो लोग को। आज कर दें या कभी भी जब भी आप उपाय देखें तब भी कर सकते हैं, लाभ मिलेगा। आज जिनकी शादी की सालगिरह है उनके लिए क्या उपाय किया जाए, अब इसकी बारी। हर पूर्णिमा और अमावस्या को किसी सुहागन को कुछ अन्न का दान कर दीजिएगा, बस इतना सा करिए। आपकी शादी की सालगिरह बहुत मुबारक हो, हमेशा आप प्रसन्न रहें। मुंबई, पूना और गुवाहाटी के लोग अपॉइंटमेंट फाइनल कर लें, जिससे आपको मिलने में किसी प्रकार की असुविधा ना हो। Thank you so much, have a nice day, take care, Shri Radhe.
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।